थोड़े दिनों पहले मैंने अपने चैनल में एसबीआई पर्सनल लोन को लेकर एक वीडियो बनाई थी। उस वीडियो को आप में से बहुत सारे लोगों ने देखा। अगर आपने देखा तो अच्छी बात है, अगर नहीं देखा है तो ऊपर कार्ड में मैं उस वीडियो की लिंक दे दूंगा, आप जाकर उस वीडियो को देख लीजिएगा। उस वीडियो को देखने के बाद बहुत सारे लोगों ने मुझसे बहुत सारे सवाल पूछे, आखिर क्या क्या ऐसे फैक्टर है जिनको हमको ध्यान में रखना है अगर हम पर्सनल लोन को अप्लाई करते हैं। तो इसके बारे में मैंने सोचा क्यों ना एक अलग से वीडियो बना दूं जहां पर मैं आपको कुछ ऐसे फैक्टर्स के बारे में बताऊंगा जिनको आपको ध्यान में रखना है अगर आप एक पर्सनल लोन अप्लाई करना चाहते हैं, चाहे वो किसी भी बैंक में हो, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में हो, पंजाब नेशनल बैंक में हो, एचडीएफसी बैंक में हो या फिर किसी भी बैंक में हो। आप अगर एक पर्सनल लोन लेने के बारे में सोच रहे हैं तो सबसे पहले इन फैक्टर्स को आपको ध्यान में रखना है और इन फैक्टर्स को आपको फुलफिल करना है। अगर आप नहीं करेंगे तो पर्सनल लोन की एप्लीकेशन आपकी खारिज हो जाएगी, चाहे वो किसी भी बैंक में आप अप्लाई कर रहे हो तो। तो आज की वीडियो में मैं आपको इन्हीं फैक्टर्स के बारे में पूरी की पूरी जानकारी देने वाला हूँ। बेसिक फैक्टर्स है जिनके बारे में आपको शायद पता भी होगा, लेकिन शायद आपके जहन में होने के बावजूद भी आप इसे ध्यान में नहीं रखते हैं। तो आज की वीडियो देखने के बाद मुझे लगता है आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Biraj और आपका स्वागत है मेरे चैनल biraj ki baatein में। तो चलिए आज की वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। पर्सनल लोन अप्लाई करने से पहले जो पहला और सबसे बेसिक फैक्टर है जिसको हमें ध्यान में रखना है वो है लोन अमाउंट और टेन्योर। अगर मैं लोन अमाउंट आपसे पूछूं तो लोन अमाउंट क्या होती है, तो आप में से हंड्रेड परसेंट लोग मुझे यही आंसर देंगे, वो अमाउंट जिसको हम लोन के तौर पर अप्लाई करते हैं, पर्सनल लोन लेने के लिए बैंक में अप्लाई करते हैं, उसी को लोन अमाउंट कहा जाता है। तो इसमें क्या नया है, लेकिन ये डेफिनेशन के तौर पर तो सही है, लेकिन अगर रियल लाइफ की बातें करें तो लोन अमाउंट वो अमाउंट नहीं होती है। लोन अमाउंट वो अमाउंट होती है जिसकी हमें रिक्वायरमेंट तो है, लेकिन हमारी जो रीपेमेंट कैपेसिटी है उस रिक्वायरमेंट को फुलफिल नहीं करती है, तो लोन अमाउंट वो अमाउंट बन जाती है जिसको हम इजीली रिपे कर सके। तो उसी पैसों को आप अप्लाई कीजिएगा एज ए लोन अमाउंट, जिन पैसों को आप इजीली रिपे कर सकते हैं। अगर मैं अपने कैपेबिलिटी से ऊपर की लोन अमाउंट ले लूँगा तो मेरी जो रीपेमेंट है वो मतलब गड़बड़ा जाएगी और ये अफेक्ट करेगी मेरी Credit Score पर। तो इसको आपको ध्यान में रखना है। और टेन्योर हमें कैलकुलेट कर लेना है। बहुत सारे बैंकों में टेन्योर शॉर्ट टेन्योर के लिए भी लोन दिया जाता है और लॉन्ग टेन्योर के लिए भी लोन दिया जाता है। लेकिन अगर हम पर्सनल लोन की बातें करें तो लॉन्गर टेन्योर की लोन लेने पर हमें ज़्यादा फ़ायदा है, क्योंकि वहाँ पर जो ईएमआई अमाउंट होगी वो कम होगी। हाँ, हमें इंटरेस्ट ज़्यादा पे करना पड़ेगा, लेकिन जो हमारी मंथली बर्डन है वो कम हो जाएगी। तो उस हिसाब को भी आपको ध्यान में रखना है। दूसरा फैक्टर है रेट ऑफ इंटरेस्ट और अदर चार्जेस को कंपेयर करना। बहुत सारे बैंकों में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो अलग अलग होती है पर्सनल लोन की, और जो चार्जेस भी होती है वो बहुत सारे बैंकों में अलग अलग होती है। कुछ बैंक कुछ चार्जेस को लगा देती है तो कुछ बैंक उन चार्जेस को वेव भी कर देती है। तो जब भी आप अपने पर्सनल लोन लेने के बारे में सोचेंगे तो आप कंपेयर कर लीजिएगा रेट ऑफ इंटरेस्ट अलग अलग बैंकों की, और जो चार्जेस है वो उसे भी कंपेयर कर लीजिएगा। जहां पर आपकी इंटरेस्ट रेट जो, जो भी बैंक आपकी इंटरेस्ट रेट को कम देगी उसी बैंक में आप अपनी पर्सनल लोन को अप्लाई कीजिएगा और जहां पर आपकी चार्जेस भी कम होगी तो वहीं पर कीजिएगा। तीसरी फैक्टर है आपकी Credit Score. अब Credit Score की हम बातें करें तो आखिर ये क्या चीज़ है। Credit Score वो स्कोर है जो आपकी जो रीपेमेंट कैपेसिटी है उसको ये दर्शाती है। ज़्यादा Credit Score मतलब आपकी जो रीपेमेंट कैपेसिटी है वो ज़्यादा है और कम Credit Score मतलब आपकी जो रीपेमेंट कैपेसिटी है वो कम है। तो यहाँ पर क्या होगा, आप किसी भी बैंक पर जाकर किसी भी लोन को अप्लाई कीजिएगा, आपकी जो Credit Score है, जहां इंडिया में इसे सिबिल कहा जाता है, उसकी जांच सबसे पहले बैंक कर लेगी और ये जांच करती है आपके पैन कार्ड के थ्रू। आपके पैन नंबर को जब भी बैंक सिबिल की जो साइट है वहां पर डाल देगी तो आपकी टोटल क्रेडिट जो हिस्ट्री है वो यहाँ पर शो कर देती है। अगर आपने 10 साल पहले भी कोई लोन ले रखा था और उस लोन को आपने अच्छी तरह से रीपे नहीं किया है या फिर वो लोन ख़राब हो गई है तो यह आपकी Credit Score को काफ़ी घटा देती है। इसका मतलब ये होता है कि आपकी जो रीपेमेंट कैपेसिटी है वो अच्छी नहीं है। आप लोन तो लेते हैं लेकिन उसे रीपे नहीं कर पाते हैं। तो जैसे कि मैंने पहले ही फैक्टर में बताया था ना, लोन उसी अमाउंट को लीजिए जिसको आप रीपे कर सकते हैं। अगर नहीं कर सकेंगे तो आपकी जो Credit Score है वो काफ़ी इफेक्ट हो जाती है। तो Credit Score की अगर बातें करें तो नॉर्मल Credit Score अगर 700 से ऊपर है तो पर्सनल लोन ले पाना आपके लिए काफ़ी आसान हो जाता है। चौथी फैक्टर जिसको हमें ध्यान में रखना है वो है income versus monthly EMI. Income versus monthly EMI का मतलब क्या होता है? पकड़ लीजिए मेरी इनकम है एक लाख रुपए और मेरी जो मंथली ईएमआई है वो आ जाती है लोन लेने के बाद से अस्सी हज़ार रुपये। तो इस केस में क्या होगा, अस्सी हज़ार रुपये तो मैं बैंक में ही पे कर रहा हूँ, तो मैं अपने घर को कैसे चलाऊँगा, मेरी जो बेसिक नीड्स है उसको मैं कैसे फुलफिल कर सकूँगा, मेरी फैमिली की नीड्स को मैं कैसे फुलफिल कर सकूँगा। तो उस समय क्या होगा, मेरी पूरी की पूरी जो ज़िंदगी है वो इस तरह से हिलने लग जाएगी। तो इसके लिए हम जब भी पर्सनल लोन अप्लाई करते हैं या फिर कोई भी लोन अप्लाई करते हैं तो हमारी जो इनकम वर्सेस मंथली ईएमआई है उसको हमें ध्यान में रख लेना होता है। हमें उतने ही पैसों को एज ए ईएमआई ले लेना है, उतने ही पैसे हमें as a personal loan apply करना है जिसकी ईएमआई की बर्डन को हम हर महीने बर्दाश्त कर सके। अब मेरी इनकम है एक लाख रुपए हर महीने और मेरी ईएमआई से बीस हज़ार या फिर तीस हज़ार है, तो उस समय क्या है, मेरी जो मंथली एक्सपेंसेस है वो सत्तर हज़ार या फिर जो मेरी बेसिक नीड्स है वो यहाँ पर फुलफिल हो जाती है। लेकिन अगर एक लाख पे अस्सी हज़ार रुपये मेरी ईएमआई है तो उस सिचुएशन में तो मेरी पूरी की पूरी ज़िंदगी ही तबाह हो जाएगी। तो मुझे मेरी जो रिपेमेंट कैपेसिटी है वो काफ़ी घट जाएगी और फाइनली मेरी Credit Score भी घट जाएगी। तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। अगर स्टैंडर्ड हम इनकम वर्सेस मंथली ईएमआई की बातें करें तो 40% आपकी जो भी टोटल इनकम है उसकी 40% अगर आप डिडक्ट करवा लेते हैं as a loan EMI तो आपकी जो भी बेसिक नीड्स है या फिर आपकी जो रिपेमेंट कैपेसिटी है वो अच्छी खासी ही चलती रहती है। पांचवी फैक्टर है प्री पेमेंट फैसिलिटी और उसके चार्जेस के बारे में भी आपको काफ़ी अच्छी नॉलेज होनी चाहिए आप जिस भी बैंक में अपनी पर्सनल लोन को अप्लाई कर रहे हैं। अब अगर प्री पेमेंट फैसिलिटी की मैं बातें करूँ तो आखिर प्री पेमेंट फैसिलिटी आखिर होती क्या है? प्री पेमेंट फैसिलिटी वो फैसिलिटी है जहाँ पर हम अपनी लोन को before the closure of tenure he close कर देते हैं। जैसे मैंने एक पर्सनल लोन ले रखा है पाँच सालों के लिए, अब मेरे पास कुछ पैसे आ गए हैं और मैं अपनी लोन को क्लोज करना चाहता हूँ, तो उस सिचुएशन में मैं तीन सालों में ही अपनी लोन को क्लोज कर देना चाहता हूँ। बहुत सारे ऐसे बैंक हैं जो आपकी प्री मतलब प्री क्लोजर चार्जेस यहाँ पर आपसे ले लेगी, लेकिन बहुत सारे ऐसे बैंक भी हैं जो ये चार्जेस को वेव कर देती है। तो लोन लेने के समय ही आपको इसको ध्यान में रखना है, कौन सी ऐसी बैंक है जहाँ पर आपकी जो प्री क्लोजर चार्जेस है वो वेव है, या फिर कौन सी ऐसी बैंक है जहाँ पर आपकी जो प्री क्लोजर चार्जेस है वो कम है, तो वहीं पर लोन को अप्लाई कीजिएगा। क्योंकि अगर आप अपने लोन को बिफोर आपकी जो लोन है, जो लोन टेन्योर है उसके पहले ही क्लोज करना चाहते हैं तो उस सिचुएशन में ये आपकी काफ़ी अमाउंट को बचा देगी। क्योंकि बहुत सारे ऐसे बैंक हैं जो आपकी जो प्री क्लोजर चार्जेस है, मतलब आपकी जो भी मतलब लोन की अमाउंट बची हुई है उस पर एक परसेंट तक प्री क्लोजर चार्जेस पे लगा देती है। तो यहाँ पर काफ़ी पैसे आपको इसके तौर पर पे करना पड़ता है, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। तो ये ऐसे पांच बेसिक फैक्टर है जिनको आपको ध्यान में रखना है अगर आप अपनी एक पर्सनल लोन अप्लाई करना चाहते हैं। तो अगर ये आप इन फैक्टर्स को ध्यान में रखेंगे और अपनी पर्सनल लोन को अप्लाई करेंगे तो हंड्रेड परसेंट गारंटी है आपकी जो पर्सनल लोन है वो अप्रूव हो जाएगी, चाहे वो किसी भी बैंक में आप अप्लाई कर रहे हैं। तो आशा है इस वीडियो को देखकर आपको अच्छा लगा होगा, और अगर अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे कि मेरे ऐसे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड।